सभी भक्तों श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। 31 अगस्त शनिवार की प्रदोष के दिन एक मिट्टी का तिलक लगाओ। और तिलक आपको कैसे लगाना है, आपकी मनोकामना बोलते हुए जड़ बांधने वाला ये विशेष दिन है। जिन माताओं बहनों का रजस्वला धर्म बंद है उन्हें इस दिन जड़ बांधनी चाहिए। तो कौन-कौन से उपाय हैं रोग मुक्ति के लिए और साथ में ही जड़ कैसे बांधनी है आपको आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर जरूर कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना पहला उपाय। तो पहला उपाय है मनोकामना पूर्ति उपाय। इसमें आपको कुछ नहीं करना। क्या करना है? कुछ नहीं करने का मतलब केवल एक कलश जल और एक घी के दीप की आवश्यकता पड़ने वाली है। प्रदोष के दिन बेलपत्री के वृक्ष के नीचे इकतीस इकतीस अगस्त शनिवार के प्रदोष के दिन आपको ये कार्य करना है। प्रदोष काल में, प्रदोष काल कौन सा होता है हमने आपको कई बार बताया है। सूर्य अस्त से 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद का जो समय होता है, कुल डेढ़ घंटे का समय। जैसे कि सूर्य सात बजे अस्त हुआ है मान लीजिए, तो इससे 45 मिनट पहले छः बजकर पंद्रह मिनट से और इससे 45 मिनट बाद सात बजकर पैंतालीस मिनट तक का जो समय है वो प्रदोष काल है। अब इस प्रदोष काल में आपको क्या करना है, सबसे पहले एक कलश जल बेलपत्री के वृक्ष के नीचे समर्पित करना है। एक कलश जल बेलपत्री के वृक्ष के नीचे समर्पित करना है आपकी कामना करते हुए। आपकी कामना करते हुए बेलपत्री के वृक्ष के नीचे जल समर्पित करो और उसके बाद में एक दीप घी का प्रज्वलित करो। और घी के दीप में आपको कौन सी बात लगानी है, गोल बात लगानी है। और यदि आप धन के लिए उपाय कर रहे हो तो फिर लंबी बात का इस्तेमाल करें। धन के लिए लंबी बात, संतान के लिए लंबी बात और वैसे गोल बात का उपयोग करें। और इसके बाद में जब दीप प्रज्वलित कर दे, अपनी कामना कर कर, भगवान शंकर का स्मरण कर कर, यहीं की मिट्टी का, जिस बेलपत्री के वृक्ष के नीचे आप ये उपाय कर रहे हो, यहीं की मिट्टी का एक तिलक, एक तिलक अपने मस्तक पर लगा लीजिए। अपने मस्तक पर एक तिलक लगाकर वापस आ जाइए। आपकी जो भी कामना होगी वह कामना अवश्य ही पूर्ण होगी। दूसरा उपाय प्रदोष के दिन का। दूसरा उपाय इस प्रकार से है, यदि आपको कोई रोग है और वह रोग समाप्त नहीं हो रहा, उस रोग को समाप्त करने के लिए बेलपत्र और शमी पत्र, ये दो वस्तुओं की आपको आवश्यकता पड़ने वाली है। तो जो बेलपत्र है, इस बेलपत्र की नीचे की दोनों पत्तियों पर आपको सबसे पहले लगाना है लाल चंदन। क्या लगाना है?
लाल चंदन। पर लाल चंदन लगाने से पहले आपको एक कार्य करना है, इन दोनों पत्तियों पर आपको एक एक शमी पत्र रख लेना है। शमी पत्र रखने के बाद में लाल चंदन लगाना है। शमी पत्र पहले रखिए, इसके बाद में आपको लाल चंदन लगाना है और लाल चंदन लगाकर हनुमान जी के एक भाई का नाम लीजिए। हनुमान जी के एक भाई का नाम है गतिमान जी। तो गतिमान जी का नाम लेकर इस बेलपत्र को प्रदोष के दिन प्रदोष काल में शिव जी के शिवलिंग पर समर्पित कर दीजिए। आपके रोग का स्मरण करते हुए आपका कैसा भी रोग होगा वह धीरे धीरे समाप्ति की तरफ आ ही जाएगा। अगला उपाय अगला उपाय है वो है जड़ बांधने वाला उपाय। यदि आप संतान प्राप्ति के लिए सफ़ेद आंकड़े की जड़ का उपाय कर रहे हो और आपका रजस्वला धर्म बिल्कुल बंद है, तीस वर्ष से ज़्यादा हो चुके हैं आपकी शादी को और आपका रजस्वला धर्म इस समय पर बंद है, बिल्कुल ही काम नहीं कर रहा है, यानी बिल्कुल ही चल नहीं रहा, बिल्कुल नहीं आ नहीं रहा है आपका रजस्वला धर्म, एक साल हो चुके हैं या छः महीने हो चुके हैं या दो वर्ष हो चुके हैं, तो उन माताओं बहनों के लिए गुरु जी ने अपनी कथा में एक विशेष बात बोली कि उनको प्रदोष के दिन एक या दो दिन पहले आपको सफ़ेद आंकड़े की जड़ को लेकर आना है और लाकर प्रदोष के दिन प्रदोष काल में आपको शिव मंदिर में चले जाना है। शिव मंदिर में जाकर उस जड़ को 21 बार तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से शिवलिंग पे से घुमा लेना है। 21 बार तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से घुमाकर उस जड़ को उसी समय नंदी जी के पीछे की तरफ, यदि मंदिर में नंदी जी के पीछे की तरफ खड़े होने की जगह ना हो तो शिव जी के सम्मुख में खड़े होकर अपनी कमर में बांध लीजिए। इसके बाद में आपको वहीं पर एक पीपल का पत्ता समर्पित करना है कोमल सा, भगवान अवधूतेश्वर महादेव के नाम से, और अवधूतेश्वर महादेव के नाम से पीपल का पत्ता समर्पित कर कर पाँच मिनट बाद उस पीपल के पत्ते को उठा लीजिए। और इसके बाद में आपको उस पीपल के पत्ते को गाय के दूध में उबालना है। गाय के दूध में पीपल के पत्ते को उबालिए। रात्रि को सोते समय पति और पत्नी उस दूध को पीकर सोइए, तुमरुका जी का नाम लेकर, तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेकर। तीन महीने चार महीने तक उस जड़ को अपनी कमर में बांध के रखिए। एक महीने तक पीपल के पत्ते वाला उपाय कीजिए। बाबा निसंतानता को भी संतान प्रदान करेगा। जिन माताओं बहनों को कई वर्षों से संतान नहीं हो रही है उनको संतान प्राप्ति अवश्य ही होगी। यदि आपने पहले से जड़ बांध रखी है तो फिर इस उपाय को ना करें। प्रदोष के दिन का उपाय केवल और केवल उन माताओं बहनों के लिए है जिनका रजस्वला धर्म बंद है। चलते हैं अब हमारे वीडियो के अगले उपाय की तरफ। तो अगला उपाय है किसी भी प्रकार के दोष को समाप्त करने के लिए उपाय।
तो यदि आपके घर में आपको लगता है कि कोई दोष है, फिर वो पितृदोष हो, वास्तु दोष हो, काल सर्प दोष हो या कोई भी एक्स वाई जेड दोष हो, कोई भी दोष पंडित ने यदि आपको बताया है और उसने उसके लिए कोई पूजा बताई है, पैसे बताए हैं, तो एक बार पीपल के पत्ते वाला यानी कि पीपल के वृक्ष वाला ये उपाय अवश्य ही करना। क्या करना है आपको? आपको ज्ञात होगा पीपल के वृक्ष से पराग झड़ता है रात्रि के समय, तो कोई भी एक बर्तन छोटा सा प्लेट उस पीपल के वृक्ष के नीचे रख देना। दो घंटे बाद आप देखोगे, रात्रि को दस बजे भी रखोगे तो बारह बजे के आसपास, या नौ बजे भी रखते हो तो ग्यारह बजे के आसपास आप देखोगे कि उसमें हल्के हल्के पानी की बूंदें आ गई है। वही है पीपल का पराग। उस पीपल के पराग की एक बिंदी, केवल एक बिंदी आपको शंकर भगवान के शिवलिंग में लगानी है। और वो कहाँ लगानी है ये देख सकते हो आप, जब शिवलिंग पे से जल गिरकर जल नीचे गिरता है, ये वही स्थान है। तो यहाँ पर आपको सेंटर में एक बिंदी लगानी है और नाम लेना है पिपलेश्वर महादेव का। पिपलेश्वर महादेव के नाम से आपको एक बिंदी इस जगह पर लगा देनी है। आपके जो भी दोष है उस दोष का स्मरण कीजिए, थोड़े ही समय में जो आपका दोष है वह पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। तो ये थे इकतीस अगस्त प्रदोष के दिन के उपाय, यानी कि प्रदोष काल के उपाय। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर।